Welcome to Jaina channel. आज हम arbi ki sabji बनाएँगे। Arbi को अच्छे से वॉश करके ले लिया है, अच्छे से धो लिया है, जो मिट्टी थी वो सारी निकाल दी है। अब हम एक कुकर लेंगे और इसमें arbi को डाल के और दो सीटी लगा लेंगे और आवश्यकता अनुसार पानी डालेंगे, ज़्यादा पानी नहीं, बस इतना ही। अब इसको ढक्कन लगा के और गैस पे चढ़ा के और दो सीटी लगा लेंगे। अभी कुकर को गैस पे चढ़ा दिया और अभी दो सीटी लगा लेंगे। कुकर ठंडा हो गया था और अभी arbi को छील लेंगे इस तरीके से। ये देखिए, सारे छिलके ऊपर से उतार लेंगे, जो ख़राब arbi है उसको निकाल देंगे और ऐसे करके सारी अरबियाँ छील लेंगे। सारी अरबियाँ छीलने के बाद में अब इनको ऐसे गोल गोल काट लेंगे। सारी अरबियों को ऐसे ही काटना है, ये देखिए ऐसे। तो सारी अरबियाँ काट लिया है। अब हम एक टमाटर लेंगे, दो हरी मिर्ची, एक अदरक का टुकड़ा और पाँच छः लहसुन की कली, इन सबको एक साथ मिक्सर में पीस लेंगे। अदरक काट लेंगे, हरी मिर्ची को भी रफली चॉप कर लेते हैं, ये देखिए। और अभी टमाटर को भी रफली चॉप कर लेते हैं, बड़े बड़े पीसेस काट लेते हैं और फिर पीस लेते हैं। तो ये मसाला काट लिया है, अब इसे पीस लेंगे। अब एक कढ़ाई लेंगे और उसमें चार टीस्पून तेल डालेंगे। ऑयल कोई भी ले सकते हो, मैंने मस्टर्ड ऑयल लिया है। ऑयल गरम हो गया है, अब इसमें जीरा डालेंगे और थोड़ी सी अजवाइन डालेंगे और अभी थोड़े कड़ी पत्ता दे देंगे। ये अच्छे से जीरा ब्राउन हो गया। अब इसमें जो मसाला पीसा था वो मसाला डाल देंगे। ये सारा मसाला इसमें डाल देंगे और अच्छे से भून लेंगे। सारा मसाला ऑयल में डाल लिया है, टमाटर, हरी मिर्ची, अदरक, लहसुन का पेस्ट सारा। और अब इसे धीरे धीरे हिलाते रहेंगे जिससे कढ़ाई में चिपके नहीं। ये देखिए अभी थोड़ा थोड़ा ऑयल छोड़ने लग गया तो मसाला दे देते हैं, हल्दी पाउडर, धनिया पाउडर और लाल मिर्च पाउडर और आवश्यकता के अनुसार नमक स्वाद अनुसार दे देंगे।
नमक मिर्ची अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हो। आप धीरे धीरे मसाले को हिलाते रहेंगे, जिससे कढ़ाई में चिपके नहीं और मसाला अच्छे से भून जाएगा, कच्चा नहीं रहेगा। ये देखिए अच्छे से हिलाते रहे थे। ये देखिए, और अब थोड़ा सा पानी देखिए एक बार और सेकेंगे और पकाएँगे, जिससे मसाला अच्छे से पक जाए। ये देखिए, अब इसमें मैंने एक कटोरी दही दिया है, जिसका वीडियो शूट नहीं हुआ। और दही देने के बाद में ऐसे हिलाते रहिए, जिससे दही फटेगा नहीं, ऐसे ऐसे हिलाते रहेंगे। और अब इसमें अरबी दे देंगे, जो छीली हुई काटी हुई अरबी है वो सब्ज़ी कढ़ाई में डाल देंगे। ये ऐसे। अब अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी और दे देते हैं, जिससे ये ग्रेवी ज़्यादा थिक ना हो। ये देखिए, हाँ अब थोड़ा पतला कर दिया और पक जाएगा तो अच्छे से बरोबर हो जाएगी, ना पतली ना ज़्यादा मोटी, ग्रेवी अच्छे से ऐसे पक जाएगी।
अब हम ढक्कन लगा देंगे, जिससे सब्ज़ी जल्दी पक जाएगी।
सात आठ मिनट पका लेंगे अच्छे से, उसके बाद में देखिए चेक करते हैं। ये देखिए सब्ज़ी पक के रेडी हो गई है। ये देखिए अच्छे से बन गई है और ग्रेवी भी ज़्यादा पतली नहीं है, एकदम ठीक ठाक है। तो ऐसी ही ग्रेवी अच्छी लगती है।
अब सब्ज़ी में हरा धनिया दे देंगे और ये सब्ज़ी बनके तैयार हो गई है। आप भी ऐसी सब्ज़ी बनाइए और खाइए और आनंद लीजिए। और मेरा वीडियो पसंद आया है तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you.